दोसरी कहनी एक ऐसे कपल के जो बहुत ही करीब थे, जिनके पास घाने तक के पैसे नहीं थे, लेकिन एक दिन उनको एक जादूई शक्तियों वाला टी-पॉट मिलता है, जिसकी शक्तिया ये थी कि अगर कोई इस जादूई की पॉट के सामने खुद को या दूसरों को चोट पहुचाता, तो वो टी-पॉट उस आदमी को पैसो से माला माल कर देता, अब इससे वो कपल तो बहुत अमीर हो गए थे, लेकिन कुछ दिनों के बाद उनके साथ इस चीपॉट की वजह से ऐसी भयानक खतरनाग खटनाए खटने लगी, जिससे उनकी जिन्दगी नर्थ से पतर बन गए, लेकिन आखिर उनके साथ ऐसी कौन सी टरावनी खटनाए खटने लगी, चलिए चानते हैं, तो कहनी की शुआ जान और एलस नाम के एक कपल को दिखाते हुए होती है, जो एक नॉमल कपल की तरहा रोज सुबा एक साथ जखते थे, एलस एक नेक दिल औरत थी और हर सुबा अपने फ्रिज में मौझूद चीजों से अपने हस्बेंट के लिए बढ़िया बढ़िया नाश्टा बनाती थी, वही नाश्टे के बाद जॉन अपनी जॉब पर चला चाया करता था, घर में किसी चीज़ की कमी ना हो इसके लिए जॉन को कड़ी मेहनत करने परती थी, असल में जॉन एक इंशुरेंस एजेंट था और वो अपने काम दिल लगा कर था, एक दिन वो फोन पर इंशुरेंस बेशने के लिए किसी को कन्वेंस कर रहा था, कि इतने में उसको सुपरवाइजर उसे और ज्यादा मेहनत करने और अच्छी रिजर्ट्स देन के लिए उस पर दबाफ दाता है, जॉन कहता है कि इसके हालात बहुत बुरे हैं, इसलिए वो ठीक तरह से काम नहीं कर पा रहा है, लेकिन सुपरवाइजर को उससे कोई भी मतलब नहीं होता है, ठीक उसी वक्त, एक जिगा जॉब के इंट्रिव्यू देती है, पर रिजक् और नहीं दूसरे लोग की तरह मास्टर्स के टिकरी थी, जब वो हार कर घर लोटती है, तो उसका घमंडी मकान मालिक उनके दर्वाजर पर पहुंच कर उससे घर का किराया मांगता है, एलिस अपना अकाउंट चुट करती है, तो देखती है कि किराया चुकाने के बाद उस उसे उनकी बाद आतर उनके प्रॉब्लम्स के बारे में ही होती है, पर एक चीज अच्छी होती है कि बहाँ ड्रिंक फ्री थी, इसलिए वो दोनों पार्टी एंच्वाइड करते हैं, अगले दिन सुबह घर का राशन खत्म होने की वज़ह से दोनों शॉपिंग के लिए श बोरी और चुला रहे थी। इस लोड़ी और को जमीन से एक गोल्डन टीप उठाकर शॉप के अंदर ले जाती हुई देखती है। उस गोल्डन टीपोर्ट से अट्रेक्ट होकर एलिस भी शाप के अंदर चली जाती है।Aheles बोरी और शें बात करने लगती है कि गी उस बोर खुर कर शौप से भाहर भाग में आपक तुरणती एक बार की हैं को स्ट जूराने को कहती एक पहले एक कुछ चुरात वा देखकर जौं heeft हरानी होती है। और एलस कहती है की कीपाइय है की एक तुर्प इनFF ऑट अlying पाए त Śनष olur तो उसमें कुछ डॉलर्स दिखाई देते हैं। उसे लगता है कि उसके जलने और डॉलर्स के मिलने में कोई कनेक्शन जरूर है। और इस बात को आस्माने के लिए वो इस बार जान बूच कर अपना फोर हैड चला लेती है। और टी पॉट फिर से हिलने लगता है। और इस उसे 700 टॉनर्स मिलते हैं। इस बात को कन्फरूम करने के लिए अब की बार वो अपने पैर से चेयर को जोर से किक करती है। जिससे उसके पैर में चोट लग चाती है। और टी पॉट में और भी ज्यादा पैसे आ चाते हैं। उदर आफिस में जॉन को जॉब से निकाल दि पर तभी एलिस उसे सोर से थपर मारती है। और उसे टी पॉट से निकलने वाले पैसे दिखते हैं। और वो समझ जाती है कि हर बाग उन्हें जब भी कोई चोट लगेगी तो टी पॉट से पैसे निकलेंगे। जॉन बहुत बुरे दौर से गुजर रहा था इसलिए उसे पर यकीन नहीं होता है। फिर उसे विश्वास दिलाने के लिए एलिस अपने खुटने से जॉन के बेट पे मारती है। और टी पॉट पागलों की तरहां सोर सोर से हिलने और पैसे देने लगता है। अब जॉन को यकीन हो जाता है पर वो कहता है कि ये सारी चीजें आगे जलकर उन्हें को नुकसान पहुचा सकती है। इसलिए वो उस टी पॉट को वापस इंटीक शॉप में लोटाने की सोचता है। पर वहां पहुचकर उसका इरादा बदल जाता है और वो उसे पैसे बनाने के लिए रख लेता है। फिर वो उसे लेकर कैश और ट्रैश डाम क एक टीवी शो पर जाता है। जहां होस्ट उस टी पॉट की कीमत 5,000 जॉटर्स रगाता है। जॉट को एडील पसंद नहीं आती और वो टी पॉट को वापस लिकर अपने खार आ जाता है। इस बीच एक अधेर उम्र का एशन आदमी उस शो को देखता है। और उसे वो टी टीपॉट से ठेव सारा पैसा कमाते हैं। पर उनहें ये सब करते हुए तकलीफ के साथ मजा भी आता है। क्योंकि खतरनाक तरीके से सेक्स करने पर भी उन्हें टीपॉट से पैसे मिलता है। अब ईलिस और जॉट से बदा जाते हैं। उनका रहन, सहन, खाना, पीना और और इस वजह से उनका मूड भी बहुत अच्छा रहने लगता है एक दिन एलेस की मा और बहन लंच पर उनके घर आती हैं तो ये सारे चेंज़ देखकर वो बिलकुल हैरान हो जाती है कि जॉन की सीर्समें की मावली सी नौकरी में वो लोग इतनी अच्छी जिंदगी कैसे मैन उनकी मात हो गई एलिस टीपॉट को तकी एक नीचे छपा देती है और उनसे कहती है कि उन लोगों ने टीपॉट को भेश दिया है इस पर वो गुंडे उससे उन पैसो के डिमांड करते हैं जो उन्होंने टीपॉट को बेश कर कमाई है एलिस को लगता है कि वो ने ठूड़ते हैं और उन्हें एक ऐसी बुक मिल जाती है जो उनकी इस सालो तक उनकी जिया है इसमय को उब्चा कर फार यए सौलोंती है वो दोनों ने बनी बनाते है महगे महगे कपलों से लेकर शान और शौकत की हर चीज़ खरीटते हैं और बड़े बड़े लोगों को अपनी पाटीस में इन्वाइट करते हैं इस तरह उनकी जिंदगी बड़े ही आराम से फीत रही होती है कि एक दिन एकेशन आदमी उनकी डोर बेल बचाता है और दर्वासा खोलने पर कहता है कि उसका नाम लेलिंग है और वो थियोसाफिकल कम्यूनिटी में एक काम करता है वो कहता है कि उसे पुरानी चीज़ों और खास का टीपॉट्स में बहुत इंट्रिस्ट है जौन उस आदमी को घर पर बठा कर उसकी बात को अच्छी तरह सुनना और समझना चाता है पर एलिस कहती है कि अगर उन लोगों ने उस आदमी को टीपॉट्ट के बारे में बताया तो टीपॉट्ट के साथ साथ वो सारी चीज़े भी खो देंगे जोने टीपॉट्स मेले थी लीलिंग उनसे कहता है कि वो लोग खत्रे में हैं पर वो उसकी बात नहीं सुनते और उसके मुपर दर्वासा बंद कर देते हैं लीलिंग के जाने के बाद उनका पुराना मकान मालिक अरनी बिन बुलाया उनके घर में खुश जाता है और उनसे पूछता है कि उनके जैसे दो कोड़ी के लोग इतनी जल्दी अमीर कैसे बन गए दिरसल अरनी उसक्त दिया हुआ होता है और बिवकूफो जैसी हरकते करता है फिर अचानक वो उनके हाँ से टी पॉट चिनकर भाग जाता है जौन उससे टी पॉट वापस चीने के कोशिश करता है पर टी पॉट उचलकर बीच रास्ते में घर जाता है अरनी उसके उपर अपनी गाड़ी चला के चला जाता है पर टी पॉट को जरा सावी स्क्रैश नहीं आता उसे चुटकारा पाने का सिर्फ एकी रास्ता है कि उसे किसी ऐसी जगा में छुपा दिया जाए जहां उसे कोई भी ढूंड नहीं सके पिर वो उन्हें उस टी पॉट के हिस्टरी बताते होँए कहता है कि वो टी पॉट अपके समय के सबसे अच्छे और सबसे बुरे लोग के हाथों से होकर खुसरा है ली उन्हें वान करता है कि अगर उनके अंदर ज़रा सी भी बुराई होगी तो ये टीपॉट उन्हें बढ़ा देखा वो बताता है कि बर सो पहले आखरी बार एक नाजी कैम्प में उस टीपॉट को देखा गया था ये सब सुनकर जान टीपॉट को ली को दे देना चाता है पर एक बाप फिर से एलिस जान को इस टीपॉट को लेलिंग के हवाले करने से मना करती है वो कहती है कि हम दोनों अच्छे लोग हैं और खुद पर काबू रखना हम जानते हैं इस पर जान अग्री हो जाता है एक रात वो दोनों गुंडे जिनों ने पहले भी उन्हें परिशान किया था फिर से वो उनके घर में खुसाते हैं और चूरी करते हुए आपस में बात करते हैं कि जॉन और एलिस बहुत बेवकूफ हैं इसलिए अपना पैस अपने टॉयलेट पे छुपा कर रखते हैं जॉन और एलिस अपने बेडरूम से उनकी आवास सुन लेते हैं और निकल कर उनके सामने आते हैं और उनके आने की पागल हो जाता है। इस सब कुछ उन दोनों ने अपनी ग्रैंड मदर के साथ होते हुए देखा था। इसलिए उन्होंने जान बूच कर उस टीपार्ट को जान और एलिस के पांस रहने दिया था। ताकि उन्हें तक्लीफ उठाकर कमाई गए पैसो को वो लोग आसानी से हास पैसल कर सकें। जान और एलिस उन्हें रोकने की कोशश करते हैं और उनके बीच फाइट होने लगते हैं। जब उन्हें होश आता है तो वह देखते हैं कि अब जीपार्ट पहले से कम पैसा देने लगा था। पर इस चक्कर में एलिस और जान खुद को इतनी तक्लीफ दे है क्योंकि उसे उमीद थी कि इसके बैग में रखा हुआ टी-पॉट उसे अच्छे पैसे देगा इस लड़ाई में जॉन घायल हो जाता है और ली फिर से उसके पास आता है और कहता है कि टी-पॉट उसे और उसकी पत्नी को धीरे-धीरे खाता चा रहा है उसी समय एलिस दरात्मा को खाने लगता है एक दिन कार ड्राइब करते हुए एलिस अपनी बगल वाली सीट पर बैठे जान से कहती है कि पूरी दुनिया दर्द से भरी हुई है वो चाहें तो हर जगा से टी-पॉट के जरिया पैसे कमा सकते हैं वो अपनी बातों में खोई हुई थी कि त उसका साथ नहीं देता ये कहकर वो रोने लगती है इस बीच एलिस देखती है कि टी-पॉट ने उनके एमोशनल पेन पर भी पैसे दिये हैं अब वो इस बात को कन्फर्म करने के लिए सच पर जान के इंसर्ट करती है और उसका यकीन मजबूत हो जाता है क्योंकि टी-पॉ पर सारे पैसे देता है उस दिन से उनका ये रोज का निया बन जाता है वो दोनों रोज एक दूसरे की इंसर्ट करते हैं और अपने ऐसे एसे राग एक दूसरे को बताते है कि सामने वाला बूरी तरह से हर्ट हो जाए और टी-पॉट उनके बात पेसे देदीत होता है ये अपने सारे राज बता दिये थे और अब कोई भी राज नहीं बचा था फिर वो दूनों ये दूसरे को हर्ट करना छोड़कर दूसरों को हर्ट करने लगते हैं वो लोग दूसरों के डाक सीक्रेट्स उनके करीबी दोस्तों और रिष्टिदारों को बता कर उन्हें एमोशनली हर्ट करते थे हैं और उसके बदले में उन्हें कीपाट से मोटी कमाई हो जाती थे पैसे कमाने के लालच में एलिस इस हद तक चली जाती है कि अपनी ही बेहन का डाक सीक्रेट उसके हस्बेंट के सामने खोलने का प्लान बना लेती है कि उसका पहला बच्चा उसके हस्बेंट करने बल्कि किसी और का था उस प्लैन के मुताबिक वो सब के सामने वो रास खोल नहीं ही वाली होती है कि बेहन का चेहरा देखकर वो अपना इराधा बदल देती है और उसे पश्टावा होता है कि वो अपनी ही बेहन का घर बरबाद करने वाली थी पर जॉन कहता है कि उनके पास पहले से ही काफी पैसे हैं, उन्हें और ये सब करने की जरूरत नहीं है, लेकिन आलिस नहीं सुनती, और कहती है कि प्लेगराउन में बहुत सरे ड्रग बेशने वाले हैं, अगर उन्होंने उनमें से किसी एक को भी मार दिया तो ना सिर्फ वो म पर एलिस कोई भी जवाब नहीं देती है और निराश होकर जॉन ली के पास चाहता है, और उसे हल्प मांगता है, ली कहता है कि अब बहुत देर हो चुकी है, जॉन उसे रिक्विस्ट करता है कि वो उस चीपाट को चुरा ले, पर ली कहता है कि इस तरह कोई फाइदा नही का, उस रात नहाने के बाद एलिस जब अपने बैटरूम में जाती है तो देखती है कि जॉन सेकंड फ्लोर के बिंडो के किनारे बैठा हुआ है, वो उससे कहता है कि उसके चले जाने के बाद वो चीपाट को वापस करते है, एलिस उसे कूदने से मना करती है पर जॉन का था, अगले दिन लीक और टीपाट सौपने का फैसला करके वो दोनों सो जाते हैं, पर उस राज जब एलिस और जॉन अपने रूम में सो रहे होते हैं, उन्हें नीचे से कुछ आवास सुनाई देती है, जॉन चेक करने के लिए नीचे जाता है तो देखता है कि उनका प टीपाट को हासल करने के लालच में वहां आचाते हैं, एलिस को याद आता है कि जब वो दोनों चोर उनके घर पैसे चुराने आये थे तब उन्होंने उस टीपाट को टच किया था, और इसी वज़े से वो टीपाट से अट्रेक्ट होकर उसे चुराने आये थे, जॉन और एलिस की किस्मत अच्छी थी कि बाकी लोग पिस्चल्स और राइफल से एक दूसरे को खायर करके खुदी ठेर हो जाते हैं, मैदान साफ देकर जॉन और एलिस टीपाट को टा लेते हैं, और उसे निजाक ली को दित देते हैं, ली उनकी तारीफ करते हुए कि पास में लाइक और शेयर दर दो